यह लो दोस्तों तो दोस्तों कैसे है आप लोग तो दोस्तों आसा करते हैं कि अप लोग अच्छे होंगे तो दोस्तों अभी 11 स्टोल्र इसने हैं का फॉर्ट को कर दोस्तों गुलंब स्ट करना बहुत हमें बहुत से बता करने के बातों मैंने चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ इन पहले लिगन को प्रेस कर दें तो दोस्तो इस वीडियो मामलों जानेंगे RRC Group D भरती 22 के बारे में साउटन वेस्टन रेलवे हवली के बारे में देखेंगे तो दोस्तो सबसे पहले इसमस जानते है वेकेंसी कितनी है तो वेकेंसी हवली में 71100 टोटल वेकेंसी यहां पर टोटल फॉर्म फिलफ की बात कर ले तो 6,70,283 फॉर्म यहां पर टोटल फिलफ हुए इस हिसाब से परसीट कंप्रिशन अगर निकाला जाए परसीट कंप्रिशन तो 93 परसीट कंप्रिशन मार जाता है दोस्तों पहले आपको बता दें कि सबसे सर्किनों सबसे सेफ जर्माना जाता है को माना जाता है को उसके बाद सकेंड नमर जो आता है वह लिचया नहीं है चौन दोस्त व्म हैंकल आचि में और बंच्ञा कम प्रसंड केंश्ञाट में है तो दोस्तों अपने टोटर डीटेल देख लिए फिर इसमें हम देखते हैं कि expected cut-up कितना जा सकती हुबली जौन की तो दोस्तों expected cut-up अगर हुबली जौन की देखा जाए expected cut-up जेनल के लिए 59 से 63 तक maximum cut-up जा सकता है डीवी के लिए यानि कि final cut-up पर strategy mark होने के बाद जो cut-up त्यार होगे उस cut-up पेस्पे मैंने बयारत त्यार किया है और OBC के बात करें तो 56 से एक सार तक जा सकती है EWS के लिए 55 से सार तक जा सकता है SC के लिए 53 से 57 के लिए 50 से 54 जा सकता है और दोस्तों ये cut-up डीवी के लिए cut-up यानि की document verification के लिए cut-up फाइनल cut-up इसे आप समझ सकते हैं दोस्तों इससे जादे cut-up फाइर नहीं जाने जाने वाले इसे फाइर जादे high cut-up नहीं जाने वाली है दोस्तों और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करेंगे या चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe जरोड कर लेंगे दोस्तों इसी तरह कोई भी update आती है तो आपको इस चैनल के तुरूप इंफॉर्म किया जाएगा दोस्तों अभी तक हमारे चैनल पर नहीं तो प्ली